बाद बच्चों, आपका हिंदी की कक्षा में स्वागत है। बच्चों, आज हम हिंदी में नई मात्रा सीखेंगे। नई मात्रा को सीखने से पहले हमने जो मात्रा की है उसको दोहराएँगे। बच्चों, ये कौन सी मात्रा की थी आपने? ये कौन सी मात्रा है? आ की। शाबाश बच्चों। इस क व्यंजन के साथ आ की मात्रा को जब हमने जोड़ा तो कैसी आवाज़ आई? क आ का। शाबाश बच्चों, कौन सी मात्रा है ये? क आ का। कैसे बोलेंगे इसको? एक बार फिर से बोलते हैं, क आ का। अच्छा बच्चों, अब आप ये बताओ, आ के बाद ये किसकी मात्रा है? शाबाश, ई की। क के साथ जब हमने ई की मात्रा लगाई तो कैसी आवाज़ आई? क ई की। एक बार फिर से बोलेंगे, क ई की। चलो बच्चों, ये किसकी मात्रा है बताओ? ई की। शाबाश। और ये व्यंजन के बाद में आती है, इसको कैसे बोलेंगे? क ई की। क्या बन गया? क ई की। एक बार फिर से बोलो, क ई की। अच्छा बच्चों, अब हम जो नई मात्रा सीखेंगे वो कौन सी मात्रा है? उ की। कौन सी मात्रा है? उ की। और यह मात्रा स्माइली की तरह बनती है। अगर हम इसको व्यंजन के साथ जोड़ेंगे तो कैसी आवाज़ आएगी? देखो, बोलकर क उ कु। क्या बन गया? क उ कु। अच्छा बच्चों, अब हमने स व्यंजन के साथ उ की मात्रा को जोड़ा तो कैसे आवाज़ आएगी? स उ सु। क्या बन गया? स उ सु। बच्चों, अब हमने ल व्यंजन के साथ उ की मात्रा को जोड़ा तो कैसी आवाज़ आई? ल उ लु। ल उ लु। अच्छा बच्चों, अब आप उ की मात्रा को सभी व्यंजनों के साथ जोड़कर, बोलकर और लिखकर इसका अभ्यास घर पर करोगे। धन्यवाद। Bye bye.